हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे 10th standard के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का, जो हमने एक बेहतरीन चैप्टर, न्यू चैप्टर की शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 7 sports and history. तो आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, हमने डिस्कस किया था कि ये चैप्टर किस बारे में, स्पोर्ट्स के बारे में, कि क्या-क्या खेल पहले के जमाने में खेला जाता था और आज के जमाने में भी क्या खेल खेला जा रहा है, उसके पीछे का हिस्ट्री क्या है, ये सभी चीज हमने स्टार्ट कर दिया था। चैप्टर की लेक्चर नंबर 1 ऑलरेडी कंप्लीट हुआ है, तो अगर आपने नहीं देखा है लेक्चर नंबर 1 तो प्लीज जाके आप लेक्चर नंबर 1 पहले देख लो, बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। साथ ही में आप प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो, क्योंकि प्लेलिस्ट में आपके बाकी के हर चैप्टर्स प्रेजेंट है, हर स्टैंडर्ड के लिए, हर सब्जेक्ट के लिए। साइंस और मैथ्स पूरा कंप्लीट है दोस्तों। आप 10th standard में हो, बोर्ड एग्जामिनेशन देने वाले हो, आपको तो फटाफट अपना पोर्शन कंप्लीट करना चाहिए। पूरा पोर्शन कंप्लीट हो चुका है, हमने अच्छे से ऐसे ही lecture videos बना के अपलोड किए हैं, पूरा कंसेप्चुअल नॉलेज के साथ। जाके देखो, अच्छे से पढ़ाई करो और अच्छे से मार्क्स लेके आओ, ठीक है दोस्तों। साथ ही आप हमें सपोर्ट करना चाहते हो तो प्लीज सपोर्ट कर सकते हो हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करके, Rahul J twenty three this is my ID, please follow me on Instagram, link भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी दो और चैनल है आपके करियर गाइडेंस के लिए जे आर टॉक्स है, आपके थोड़ा सा एंटरटेनमेंट के लिए व्लॉग्स भी है, तो आप अगर चाहोगे तो J R talks and J R vlogs पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हो और जाके देख लेना, बहुत ही आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। तो सबसे पहले आज हम क्या पढ़ने वाले, जो टॉपिक पहला है हमारा वो है एडवेंचरस गेम। आपको याद होगा पिछले ही लेक्चर में हमने स्टार्ट किया था कि there are two types of game, indoor game, outdoor game. तो इंडोर गेम, आउटडोर गेम जो है ऑलरेडी हमने कंप्लीट कर दिया था, लेकिन आज का जो टॉपिक है एडवेंचरस गेम है, यानी कि कुछ ऐसे गेम, एडवेंचरस का मतलब क्या होता है, कुछ ऐसे गेम जिसको करने में एडवेंचर मिले, कुछ मजा आए, अलग तरीके से एडवेंचर हो, ठीक है ना, थोड़ा सा डेयरिंग वाला काम हो। तो ऐसे बहुत सारे गेम है, जैसे कि आइस स्केटिंग, आपको पता होगा आइस स्केटिंग, बर्फ का स्केट करते हैं, बर्फ होता है पहाड़ी जैसा, उसमें पैर में वो, अ, लोखंड का ऐसा लगा होता है और हाथ में हमारे स्टिक होती है और उस प्रकार से हम लोग उसको स्केट करते हैं। आपने देखा होगा बहुत सारी मूवीज वगैरह में। तो आइस स्केटिंग हो गया, स्कीइंग हो गया, ठीक है ना, फिर उसके बाद आइस हॉकी हो गया, बर्फ का पूरा फील्ड होता है और उसमें आइस हॉकी खेला जाता है, आपने देखा होगा। तो ये सब बहुत ज्यादा पॉपुलर गेम है जिसमें बहुत ज्यादा अलग-अलग स्किल्स की जरूरत पड़ती है, बैलेंसिंग स्किल्स की जरूरत पड़ती है, और ये बहुत ही अलग विचित्र प्रकार के गेम है जो अक्सर यहाँ पे नोटिस किया गया है। साथ ही में अगर बात करें कुछ अलग टाइप के एडवेंचरस गेम होते हैं, जैसे कि माउंटेन क्लाइंबिंग होता है, रोप क्लाइंबिंग होता है, फिर इसके अलावा अगर बात करें रॉक क्लाइंबिंग होता है, ठीक है ना, ग्लाइडिंग होता है, आपको पता है जो पैराग्लाइडिंग जिसको हम लोग बोलते हैं, पहाड़ के ऊपर से वो पैराशूट लेके कूदना, उस प्रकार के गेम्स जो होते हैं वो रियल है और वो गेम्स खेल के लोगों को बहुत ज्यादा मजा आता है क्योंकि वो एडवेंचरस गेम है। तो वो सभी चीज इसके अंदर आ जाते हैं। फिर ऑटो रेसिंग हो गया, कार रेसिंग हो गया, बाइक रेसिंग हो गया, मोटरसाइकिल रेसिंग हो गया। तो ये सभी गेम्स को हम लोग किसमें कंसिडर करते हैं, एडवेंचरस गेम में कंसिडर करते हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको बहुत ही ईजी तरीके से समझ में आ गया होगा, ज्यादा कुछ लिखाने की जरूरत नहीं, आप सभी जानते हैं, बहुत ईजी है, ठीक है ना, कि एडवेंचरस गेम क्या होता है। जितने भी एडवेंचर वाली चीजें होती हैं वो सब इसके अंदर डाल देना अगर आपको कोई क्वेश्चन पूछेगा तो, बहुत ईजी है, बहुत ईजी चैप्टर भी है।
याद रहेगा एडवेंचरस गेम। अगला बात करते हैं यहाँ पे स्पोर्ट्स कंपटीशन। अब sports competition one of the most important topic, क्योंकि आप नॉर्मली जानते हो कि स्पोर्ट्स अगर आप खेल रहे हो तो उसमें कंपटीशन होना बहुत जरूरी है। अगर आप कंपटीशन नहीं करोगे तो सिर्फ नॉर्मल आपको मजा नहीं आएगा, क्योंकि देखो हम जब गेम खेलते हैं, ठीक है ना, मोबाइल में गेम्स खेलते हैं, जैसे कार रेसिंग का गेम है, तो कार रेसिंग गेम में हर बार आप लास्ट आओगे तो आपको खुशी महसूस होगी क्या? नहीं महसूस होगी। जब आप कार रेसिंग में गेम खेल रहे हो तो मुझे इसको हराना है, मुझे इसको हराना है, या फिर कोई भी गेम खेलते हो मुझे इतने किल करना है, आप खेलते हो ना तो इतने किल करना है मुझे, तो नॉर्मली आप जब ज्यादा किल करते हो, विनर विनर चिकन डिनर हासिल करते हो, तब जाके आपको मजा आता है कहीं ना कहीं। समझ में आ रहा है मैं क्या बात कर रहा हूं? तो सेम उसी प्रकार कोई भी गेम्स में जब कॉम्पिटिशन नहीं रहेगा तो उस गेम का वैल्यू खत्म हो जाता है। जैसे क्रिकेट है, वर्ल्ड कप है, तो वर्ल्ड कप में क्रिकेट क्यों खेला जाता है, ठीक है ना, क्रिकेट में वर्ल्ड कप क्यों खेला जाता है? ताकि हम वर्ल्ड कप जीत पाए, नंबर वन टीम बन सके। लेकिन जब हम हार जाते हैं तो हमें निराशा होती है, हमें अच्छा नहीं लगता है। तो यानी कि जितने भी टाइप से कॉम्पिटिशन है, it is very necessary to build the spirit of the game and competition होना बहुत अच्छी बात है। तो ऐसे बहुत अलग-अलग तरीके पे तरीके से कॉम्पिटिशन होते हैं, जैसे आप जानते हो अलग-अलग टाइप के कॉम्पिटिशन होते हैं, जैसे कि ओलंपिक्स होता है, ये आप जानते होंगे, ठीक है, ओलंपिक्स होता है। उसके अलावा कौन सा गेम होता है दोस्तों? ओलंपिक्स के बाद एशियन गेम्स होता है, ये भी आप जानते होंगे। एशियन गेम्स में सभी नहीं लिखा पाऊंगा, लेकिन कुछ चीजें मैं बोल रहा हूं, आप लोग नोट्स में लिख सकते हो। जब आप नोट्स बना रहे होंगे ये वीडियो देखने के साथ ही में, तो आप लिख सकते हो। तो ओलंपिक्स हो गया, एशियन गेम्स हो गया, पैरालंपिक्स। पैरालंपिक्स क्या होता है? ओलंपिक्स होता है, लेकिन उसमें जो कैंडिडेट्स जो हिस्सा लेते हैं वो आ, या तो वो डिसेबल होते हैं, यानी किसी भी तरीके से फिजिकली डिसेबल, किसी का आ, कुछ ऑर्गन डैमेज है या फिर कुछ भी प्रॉब्लम है जिसको आप जानते हो, हैंडीकैप जिसको हम लोग नॉर्मल तरीके से बोलते हैं, तो ऐसे व्यक्ति भी पैरालंपिक्स में जाते हैं। और हमारे देश में तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट किया और हमारे देश का नाम रोशन किया, गोल्ड मेडल सिल्वर मेडल लेके आए हमारे लिए, ऐसे बहुत सारे बार हुआ है। तो डिसेबल पीपल के लिए होता है। फिर साथ ही में इसके अलावा और कौन सा फेमस कंपटीशन है क्रिकेट का? क्रिकेट का एक बहुत फेमस कंपटीशन है जिसको हम लोग बोलते हैं वर्ल्ड कप, ये तो हमेशा होता है। और अभी रिसेंटली टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ जिसमें ऑस्ट्रेलिया जीत गई, आपने देखा ही होगा, इंडिया हार गई थी पहले ही, ठीक है ना। तो ये सब चीजें हो गया। फिर इसके अलावा और भी ऐसे बड़े-बड़े लेवल पे कॉम्पिटिशन होते हैं, जैसे कि बैडमिंटन का कॉम्पिटिशन होता है पूरे, पूरे वर्ल्ड के हिसाब से, चेस का कॉम्पिटिशन होता है, हॉकी का कॉम्पिटिशन होता है, ठीक है ना। और इसमें भी बहुत सारे कॉम्पिटिशन के तौर पर मेडल्स मिलते हैं आपको, प्राइजेस मिलते हैं, सर्टिफिकेट्स मिलते हैं, कैश मनी मिलता है। तो इसके वजह से क्या होता है कि ये जो गेम का जो स्पिरिट है, जो गेम का एक्साइटमेंट है, वो बना रहता है। क्योंकि अगर ये सब चीज नहीं रहेगा तो लोग सिर्फ आपस में ही खेल के बोर हो जाएंगे। सिर्फ अगर रोज आप सीरीज देखोगे, सीरीज देखोगे तो नॉर्मल मजा नहीं आएगा। लेकिन आप जब बीच में वर्ल्ड कप आ जाता है, चैंपियंस ट्रॉफी आ जाता है, आईपीएल जैसे कुछ ऐसे टूर्नामेंट आ जाते हैं, तो आपको देख के एक्साइटमेंट आता है कि यार ये चीज होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, मजा आना चाहिए। तो इसीलिए गेम को आगे बढ़ाने के लिए कंपटीशन बहुत ज्यादा जरूरी है, क्लियर है। और ये बहुत सारे ऐसे कॉम्पिटिशन्स होते हैं जो बेसिक से बेसिक अगर आप देखोगे तो सिटी लेवल पे भी होते हैं, नॉर्मली शहर के लेवल पे, आप जो शहर में रहते हैं उसके हिसाब से भी लेवल हो सकता है, आप जो तालुका से बिलोंग करते हो तालुका लेवल से भी होता है, आप जो डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग कर रहे हो डिस्ट्रिक्ट लेवल से भी हो सकता है, आप पूरे स्टेट से बिलोंग करते हो तो स्टेट लेवल पे भी कंपटीशन होता है, आप पूरे नेशन के हिसाब से नेशनल लेवल पे भी कंपटीशन होता है, और last but not the least international level पे भी होता है। यानी कि हर जगह अपने अपने लेवल पे कंपटीशन करवाया जाता है अलग अलग गेम्स का, और उसमें जो स्पिरिट है गेम्स का वो ऐसे ही बिल्डअप होता रहता है। और स्पोर्ट्स पर्सन्स को हमेशा नेशनल में, इंटरनेशनल में अच्छे परफॉर्म करने की जरूरत होती है ताकि गेम का स्पिरिट भी हाई हो और अपने देश का वो नाम भी रोशन करे, और इस प्रकार से जो चीजें हैं वो अच्छी तरीके से होती भी रहती है। ठीक है, अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक पे, जो कि हमारा अगला टॉपिक है। उम्मीद करता हूं एडवेंचरस गेम क्या होता है और स्पोर्ट्स का कंपटीशन क्यों जरूरी है और क्या होता है, ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगले टॉपिक पे आ जाते हैं जो कि हमारा है ग्लोबलाइजेशन ऑफ स्पोर्ट्स। क्यों जरूरी है ग्लोबलाइजेशन या फिर क्या होता है ग्लोबलाइजेशन? तो देखो, ग्लोबलाइजेशन ऑफ स्पोर्ट्स की अगर मैं बात करूं, स्पोर्ट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि इसका महत्व हर जगह है। अब महत्व हर जगह, इसका मतलब इसको ग्लोबली लेके जाना पड़ेगा। ग्लोबली मतलब पूरे वर्ल्ड के लेवल पे लेके जाना पड़ेगा। तो अगर कोई भी स्पोर्ट्स पूरे वर्ल्ड के लेवल पे जाता है तो उसका वैल्यू अपने आप बढ़ जाता है। जैसे हमने अभी यहाँ पे डिस्कस किया कि ओलंपिक्स वगैरह जो चीजें होती है वो पूरे वर्ल्ड के टीम्स आके हिस्सा लेती है, उसमें पार्टिसिपेट करती है। क्यों? तभी तो मजा आएगा ना यार कि हम पूरे वर्ल्ड से कॉम्पिटिशन कर सकते हैं और ये देख सकते हैं कि कौन सी बेस्ट टीम है। और उसी प्रकार ग्लोबलाइजेशन भी हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। तो फील्ड ऑफ स्पोर्ट्स जो है नॉर्मली ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तक नेचुरली बहुत ज्यादा इंफ्लुएंस किया लोगों ने ग्लोबलाइजेशन को, और ग्लोबलाइजेशन के हिसाब से ये जो स्पोर्ट्स का जो लेवल है वो काफी आगे तक निकल के आया और लोग एक्टिवली पार्टिसिपेट करने लगे, टीम्स लेवल पे जाने लगे, नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे पार्टिसिपेट करने लगे। एंड दुनिया में किसी भी कोने में से बहुत सारी टीम्स जो है आने लगी। खासकर अगर बात करें फुटबॉल जैसा इवेंट हो गया या फिर ओलंपिक्स में जो अलग-अलग टाइप के इवेंट्स होते हैं, उसमें दुनिया से कोने-कोने से छोटी-छोटी देश की टीम्स भी आते हैं, पार्टिसिपेट करते हैं और मेडल्स को जीत के जाते हैं। हाँ, क्रिकेट में अगर देखा जाए तो सिर्फ बारह पंद्रह ही टीमें देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड में, लेकिन फिर भी आप पूरे ओलंपिक्स की बात करो, जितने भी गेम्स है, चाहे फुटबॉल की बात करो, तो बहुत सारे ऐसी दुनिया में कोने-कोने से टीम आती है, वो पार्टिसिपेट करती है, जिससे हमारा जो पूरा स्पोर्ट्स इंडस्ट्री है, जो स्पोर्ट्स का माहौल है, वो बहुत ज्यादा हाई लेवल पे पहुंच जाता है और ये ग्लोबलाइजेशन की वजह से ही हो पा रहा है। ठीक है, और आजकल इतना ज्यादा आसान भी हो गया है कि हम जो स्पोर्ट्स होता है इसको हम लोग ग्लोबली देख भी पा रहे हैं। और आप जानते होंगे कि मैं ग्लोबली देख पा रहा हूं, इसका मतलब क्या है कि अगर क्रिकेट का वर्ल्ड कप चल रहा है तो दुनिया में हर जगह इसका लाइव टेलीकास्ट चल रहा होगा, फुटबॉल चल रहा है तो दुनिया में हर जगह इसका लाइव टेलीकास्ट चल रहा होगा। बस अलग-अलग चैनल्स होते हैं, वो चैनल्स को आपको सिलेक्ट करके जाके देखना होता है। यानी कि कहीं ना कहीं आप जो भी गेम्स देखना चाहते हो वो अपने घर बैठे-बैठे अपनी टीवी चालू करके आप उसको देख सकते हो। ये किस वजह से पॉसिबल हो पाया? Because of the globalization, because the people of the world accepted, people ने, लोगों ने एक्सेप्ट किया कि हम गेम्स को भी देखेंगे और मनोरंजन के तौर पे लेंगे और उसको एक्सेप्ट करके देखेंगे। तो बहुत सारी चीजें होने लगा, पूरे एंटायर वर्ल्ड जो है ये सब चीजें देखने लगी। फैंस जो है मैचेस देखते, खासकर क्रिकेट, जो इंडिया में, इंडिया की बात करें तो इंडिया में क्रिकेट और हॉकी ये दो गेम सबसे ज्यादा फेमस है। हॉकी तो थोड़ा अभी डिमांड कम हो गया, लेकिन क्रिकेट आज भी लोग डाई हार्ट फैन है और लोग कैसे ना कैसे जाके देखते हैं, और जिसकी वजह से एंटरटेनमेंट भी होता है। बहुत सारी इंडस्ट्रीज आ गई, कमर्शियल कंपनीज आ गई, कमर्शियल कमर्शियलाइजेशन आ गया, लोग ब्रांड करने लगे, पैसा कमाने लगे, पैसा इन्वेस्ट करने लगे और इतना सारा इसमें चीजें होने लगा एंटरटेनमेंट के साथ साथ कि बहुत ज्यादा ग्लोबल लेवल पे ये जो स्पोर्ट्स इंडस्ट्री है वो आगे बढ़ चुका है। साथ ही में बहुत सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जो इसमें अपना किस्मत आजमाते हैं जॉब के तौर पर, जैसे बहुत सारे कमेंटेटर्स होते हैं, क्रिकेट खेल के हो गया कमेंटेटर बन गया, मैं क्रिकेट की बात कर रहा हूं, लेकिन ऐसे बहुत सारे फील्ड है जिसमें आप अपना करियर भी बना सकते हो और अपना बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटीज लेकर आ सकते हो, अपनी लाइफ को सुधार सकते हो। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ग्लोबलाइजेशन स्पोर्ट्स का क्यों इंपॉर्टेंट है और क्या है ये आपको समझ में आ गया होगा। एक छोटा सा और आखिरी टॉपिक है इस चैप्टर का जो बचा हुआ है, जो हम लोग कंप्लीट करेंगे, लेकिन फिर भी कुछ टॉपिक्स रहेंगे तो उसको हम लोग बाकी के लेक्चर्स में कंप्लीट करेंगे। लेकिन आज का जो लेक्चर है ना दोस्तों, इसको हम लोग थोड़ा फास्ट कंप्लीट कर रहे हैं। आप देख भी सकते हो कि थोड़ा फास्ट बना रहा हूं मैं, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा टॉपिक बचा हुआ है, इसको आज हम डिस्कस करेंगे, फिर आज का लेक्चर को स्टॉप करूंगा। तो सबसे पहले जो टॉपिक है उसका नाम है game material and toys. Game material and toys. तो ये क्या होता है, आपको पता है कि बहुत सारे गेम्स एंड टॉयज जो है पहले के जमाने में लोग खेलते थे, टॉयज से खेलते थे। तो जो मीन्स होता था या फिर इक्विपमेंट्स होता था दो गेम खेलने का, एंटरटेनमेंट का, वो बहुत सारे का क्या होता था, टॉयज होता था। यानी कि कोई भी तरीके से लोग खिलौना बना के अगर उससे खेल रहे हैं, उससे एंटरटेनमेंट कर रहे हैं, या फिर उसके वजह से कुछ इंफॉर्मेशन या फिर एडुकेशन अगर मिल रहा है, तो उस चीज को हम खिलौना बोलेंगे या फिर सिंपली क्या बोलेंगे, टॉय बोलेंगे। तो टॉय बहुत सारे अलग-अलग मटेरियल से बनते थे पहले के जमाने में। खासकर देखा जाए तो टॉय जो है वो क्ले से बनाए जाते थे, मिट्टी से बनाए जाते थे। और नॉर्मली क्ले जो है ना, इसको एक बहुत ही अच्छे नाम से जाना जाता था दोस्तों। नॉर्मली अगर बात करें मृच्छ मृच्छकटिका, ठीक है ना, बहुत भी बहुत ही खतरनाक नाम है मृच्छकटिका। देखो मैं यहाँ पे लिख के दिखाता हूं, मृच्छा मृच्छकटिका, ये एक्चुअली एक क्ले आर्ट का नाम है। क्ले आर्ट मतलब क्ले से बनाया हुआ आर्ट, क्ले से बनाया हुआ कुछ टॉयज, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, मृच्छकटिका बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मृच्छकटिका। ये वर्ड आप ध्यान में रखो, याद रख लो, हो सकता है एमसीक्यूज में आ जाए। तो clay art is nothing but the Mrichchhakatika, यानी कि क्ले से ऐसे बहुत सारे बनाए जाने लगे। और ये पता कैसे चला कि क्ले से लोग बनाते थे? जब भी खुदाई होती थी, एक्सकेवेशन जब होता था, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया जो डिपार्टमेंट हमारा, जब कुछ ही कहां पे खुदाई करते तो उनको मिट्टी से बने हुए, क्ले के बने हुए बहुत सारे वो लोग को क्या मिले, टॉयज मिले, खिलौने मिले, गुड्डे गुड़िया मिले, जिससे उनको ये पता चला कि पहले के जमाने के जो लोग होते थे, यानी एकदम एंशिएंट सिविलाइजेशन वाले लोग, वो भी कहीं ना कहीं टॉयज से खेलते थे और उससे एंटरटेनमेंट और उससे एडुकेशन ले पाते थे, वो चीजें करते थे। और ये सब चीजें जो है ना, वो कोई मशीन से बनाई नहीं होती थी, ये हाथों से बनाई हुई हैंडमेड क्राफ्ट्स होते थे, हैंडमेड क्ले आर्ट्स होते थे, ये सब चीज से होता था। और स्पेशली डॉल्स, गुड़िया जो होती थी वो भी हाथ से बना हुए क्ले क्ले आर्ट से बनाए हुए, जिसको हम लोग मृच्छकटिका बोलते हैं, ये सब चीज से होता था। और ये हमारी भारतीय संस्कृति, इंडियन लिटरेचर को दर्शाता है और ये सब चीजें हमें बताता है। और संस्कृत जो है, एक संस्कृत प्ले है जो शूद्रका, ठीक है ना, उन्होंने ये नाम रखा है मिश्र मृच्छकटिका, ठीक है, बहुत डिफिकल्ट नाम है प्रोनाउंस करने के लिए, तो इन्होंने ये नाम रखा है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो यही सब चीजें जो है आपको ये दिखाता है कि पहले के जमाने में भी टॉयज का इस्तेमाल होता था, चाहे वो कोई से भी मटेरियल का बनाओ, खासकर क्ले का बनाओ, इसका इस्तेमाल होता था, जिससे लोग स्पोर्ट्स करते थे, अपने तरीके से एडुकेशन भी लेते थे और अपना एंटरटेनमेंट भी करते थे। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज भी आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ दोस्तों, ये जो आज का जो छोटा सा वीडियो जो मैं बनाया हूं, ये मैं समाप्त करूंगा, क्योंकि आज थोड़ा सा घाई है, लेकिन अगला लेक्चर मैं फटाफट से लेकर आ जाऊंगा दोस्तों, लेक्चर नंबर थ्री।
जो कि इसके आगे का जो पार्ट होगा यानी कि स्पोर्ट्स में और क्या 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 चीजें हैं वो हम डिस्कस करेंगे, टॉयज का हिस्ट्री जानेंगे क्या है, वो सभी चीज डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। बस आप लोग को थोड़ा सा पेशेंस रखना है, मैं आपको पता है कि मैं रोज वीडियो बनाता हूं आपके लिए, तो अगला लेक्चर भी फटाफट से आ जाएगा, कोई भी चिंता करने की बात नहीं। आप लोग बस अपना साथ देते रहना, प्यार दिखाते रहना और हमारा प्लेलिस्ट को चेक करते रहना, क्योंकि वहां पे कंटिन्यूसली आपके लिए वीडियोस बहुत सारे पहले से प्रेजेंट है और बहुत सारे जो हम बना लेते हैं न्यू वाले वो भी आ जाते हैं उसमें। तो please check it out and support करते रहना यहाँ पे भी। तो प्लीज अपनी राय और सजेशन हमें कमेंट करके बता देना कि आपको ये वीडियो एक्चुअली कैसा लगा है, और अच्छा लगा होगा, दिल से अच्छा लगा होगा दोस्तों, तो प्लीज सपोर्ट करना और हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो अगर दिल से पसंद आ रहा होगा, यूजफुल लग रहा होगा, अच्छा समझ में आ गया होगा तो लाइक कर देना इस वीडियो को। एंड साथ ही में दोस्तों अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आप लोग की सपोर्ट की काफी ज्यादा जरूरत है इस वक्त हमें। एंड सपोर्ट अगर दिखाओगे तो ही हमें एक तरीके से कॉन्फिडेंस मिलेगा और हम ऐसे ही आगे आपके लिए और भी अच्छे तरीके से वीडियोस लाते रहेंगे। साथ ही में ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करो और शेयर भी करो, ठीक है ना। ये वर्ड मैं बोलना भूल गया, लेकिन शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा लोगों को बताओ कि ये चैप्टर कितना ईजी है। लोग डर के मारे हिस्ट्री के चैप्टर छोड़ के चले जाते हैं या फिर नहीं पढ़ पाते हैं, क्यों? क्योंकि उनको समझ में ही नहीं आता है। तो हम आपको अच्छी तरीके से समझा रहे हैं, तो ये सब चीज आपको बहुत ईजी लग रहा होगा, तो फटाफट से शेयर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.